आज की वीडियो में हम आपको सिखाएंगे किसी भी साइज के सूट में आप कटिंग कर रहे हैं, पीछे का गला जीरो से साढ़े चार इंच, तो हम आर्महोल शोल्डर की कटिंग कैसे कर सकते हैं, सारा कुछ मैं आज की वीडियो में आपको फुल डिटेल में सिखाऊंगा। तो हेलो गाइस, Krishna boutique में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको सिखाएंगे अगर आप किसी भी साइज की Suit cutting कर रहे हैं और पीछे का आप गला बना रहे हैं जीरो से साढ़े चार इंच, तो दोस्तों हम आर्महोल शोल्डर की कटिंग कैसे कर सकते हैं, सिंपल फॉर्मूले के तौर पे मैंने आपको सिखा रखा है। छोटा सा फॉर्मूला है, अगर आप हमारी छोटी सी वीडियो अच्छे से वॉच करेंगे तो आप एक ही बार में ही सीख जाएंगे किसी भी साइज के सूट की कटिंग करना। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए, पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑल कर देना, जिससे कि हमारी नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। आइए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट और सीखते हैं कुछ नया। जैसे दोस्तों यहाँ पर हमने सूट का कपड़ा बिछा रखा है, प्रेस वगैरह लगाकर एकदम फिनिशिंग से हमने कपड़ा यहाँ पर सेट कर रखा है। ये कपड़े दोस्तों मैंने बैक पल्ला और फ्रंट पल्ला साथ में ही हमने बिछा रखा है, क्योंकि दोस्तों हमारी कटिंग जो होगी बैक पल्ला और फ्रंट पल्ले की साथ में हो जाएगी। आगे पल्ले में दोस्तों यहाँ पर हमारा थोड़ा सा पैच बना हुआ है और यहाँ पर हमारा गला बना हुआ है पहले से ही, ठीक है। इसमें हमारा कढ़ाई वाला गला बना हुआ है। अब यहाँ पर दोस्तों जो मैंने निशान लगाए, ऊपर हमने एक सीधा निशान लगा दिया है। गले के नाप लेने के बाद सीधा हमने निशान लगा दिया है। जैसे इसमें जितना भी आपका गला हो उसमें आपको आधा इंच ऐड करना हो, इस तरीके से क्रॉस में आपको जितना भी गला बनाना है यहाँ से आपको सीधा निशान लगाना है, ठीक है। निशान लगाने के बाद यहाँ पर मैंने कमर का निशान लगा दिया है, कमर की फिटिंग का भी निशान लगा दिया है, चाक का भी दोस्तों यहाँ पर हमने निशान लगा दिया और हिप का भी हमने फिटिंग के निशान लगा दिए हैं। यानी कि दोस्तों नॉर्मल जब हम सूट की कटिंग करते हैं तो कमर से नीचे के जो निशान होते हैं हर साइज में सिंपल तरीके से लगते हैं, ठीक है। सिंपल तरीका होता है हर सूट की साइज में, सिंपल कटिंग हो सूट की या कैसी भी आपकी सूट की कटिंग हो, लेकिन आपके जो कमर से नीचे के चाक होते हैं वो आपके नॉर्मल हर एक साइज में सिंपल तरीके से ही लगते हैं, ठीक है, एक जैसे ही लगते हैं। साइज का कम ज़्यादा होता है लेकिन जो हमारे निशान लगते हैं वो एक जैसे ही लगते हैं। लेकिन क्या डिफरेंट होता है सूट की कटिंग में, जैसे यहाँ पर आर्महोल शोल्डर की कटिंग कैसे करें, ठीक है। सबसे ज़्यादा मेन पॉइंट जो होता है सूट की कटिंग में वो होता है हमारी आर्महोल की कटिंग कैसे करें और शोल्डर की हमारी कटिंग कैसे होगी। कमर से नीचे के निशान हर साइज में नॉर्मल तरीके से हमारे लग जाते हैं, लेकिन मेन पॉइंट होता है हमारे शोल्डर आर्महोल की कटिंग करना। अब यहाँ पर दोस्तों मैं यही चीज़ आपको डिटेल में समझाऊंगा। जैसे इसमें जो हम सूट की कटिंग कर रहे हैं वो कर रहे हैं चेस्ट साइज तैंतालीस इंच के हिसाब से, ठीक है, तैंतालीस इंच हिसाब से कर रहे हैं हम। अब यहाँ पर मैं एक छोटा सा फॉर्मूला समझाऊंगा जिसकी मदद से आप किसी भी साइज की आर्महोल की और शोल्डर की कटिंग कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है, आप वीडियो अच्छे से देखें, पॉइंट टू पॉइंट आप समझे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। कोई सा भी आपका साइज हो, यहाँ से इकतीस इंच हो, बत्तीस इंच हो, चवालीस इंच हो, पचास इंच हो, कोई सी भी आपकी चेस्ट हो, लेकिन जो मैं आपको फॉर्मूला समझाऊंगा सिंपल तरीके से आप समझ लें, किसी भी साइज में आप अप्लाई कर दें, सूट की कटिंग बहुत बेहतरीन हो जाएगी, ठीक है।
अब यहाँ पर जैसे हमारा सूट का जो नाप है वो तैयार नाप है। आप तैयार नाप कैसे है वो मैं आपको पहले समझाता हूँ। जैसे दोस्तों यहाँ पर हमने जो नाप लिया है चेस्ट का, जैसे बॉडी का नाप जो हम लेते हैं नॉर्मली, बॉडी का जो चेस्ट है हमारी वो तो ये, वो थी यहाँ पर हमारी 40 इंच, ठीक है, 40 इंच हमारी चेस्ट थी, इसमें हमने प्लस कर दिया 3 इंच और टोटल दोस्तों हमारा आ गया 43 इंच। ये हमारा तैयार नाप आ गया। या फिर आपका सिला हुआ सूट भी हो सकता है, आपकी फिटिंग का सूट को हो सकता है सिला हुआ, तो उसमें भी दोस्तों आपकी चेस्ट साइज 43 इंच तैयार होनी चाहिए। अगर आप सिले हुए सूट का नाप लेते हैं तो उसमें क्या होता है, हमारा हाफ नाप आता है, तो उसका क्या होगा, साढ़े इक्कीस इंच हमारा नाप आएगा। यहाँ पर दोस्तों कोई सा भी आपका नाप हो सकता है, 21 इंच हो, 44 इंच हो, तैयार नाप के हिसाब से मैं आपको समझा रहा हूँ कि अगर आपकी चेस्ट साइज तैयार 43 इंच है तो उसका हाफ जो आएगा सिले हुए सूट में वो आएगा साढ़े इक्कीस इंच। अब मैं यहाँ पर आपको फॉर्मूला समझाता हूँ। नॉर्मल दोस्तों यहाँ पर जो हमारा सूट का पीछे का गला होना चाहिए वो होना चाहिए, जैसे बैक नेक हम बनाते हैं, बैक नेक आपका हो जाएगा यहाँ से 0 से साढ़े चार इंच तक का, ठीक है। यहाँ पर जो मैं आपको फॉर्मूला समझा रहा हूँ, अगर आप पीछे का गला बनाते हैं 0 से साढ़े चार इंच तब आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसमें आपका आ सकता है कॉलर नेक हो सकता है, बॉर्ड नेक हो सकता है, हाफ कॉलर हो सकता है, या फिर आगे पीछे का आपका बंद गला हो सकता है, 1 इंच, 2 इंच, 3 इंच, 4 इंच का या साढ़े चार इंच का आपका गला हो सकता है, ठीक है। पीछे से अगर आप पीछे का गला 0 से साढ़े चार इंच बनाते हैं तो जैसे मैं आपको फॉर्मूला समझा रहा हूँ सेम वैसा ही आपको अप्लाई करना है किसी भी साइज में, ठीक है। हल्का साइज हो, बड़ा साइज हो, कोई सा भी आपका साइज हो सकता है। अब यहाँ पर सबसे मेन पॉइंट क्या होता है, हमें शोल्डर का नाप एकदम फिक्स लेना है। शोल्डर का जो नाप है हमारा 43 इंच चेस्ट साइज में वो है 15 इंच, ठीक है। आपका साढ़े पंद्रह भी हो सकता है, साढ़े सोलह भी हो सकता है, 16 भी हो सकता है, कोई सा भी आपका नाप हो सकता है। लेकिन जो मैं फॉर्मूला समझाऊंगा आप अच्छे से समझ लें। मैं थोड़ी सी वीडियो लॉन्ग इसलिए बनाता हूं क्योंकि आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों हमारा शोल्डर है 15 इंच, तो ये आपको शोल्डर का नाप फिक्स लेना है, नहीं आप छोटा लें ना ही आपको बड़ा लेना है, एकदम फिक्स नाप लेना है। अगर आपको सीखना है बॉडी मेजरमेंट का नाप किस तरीके से लिया जाता है तो इसी वीडियो के लास्ट में आपको स्क्रीन पे वीडियो मिल जाएगी, वहां से क्लिक करके आप देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो हमारा शोल्डर है वो है 15 इंच। अब हमें यहाँ सबसे पहले आर्महोल की कटिंग करनी है इसकी, ठीक है। तो 15 इंच हमारा शोल्डर है, इसको हाफ करेंगे इस तरीके से, ठीक है। 15 इंच हमारा शोल्डर है, हाफ करने के बाद हमें क्या करना है, साढ़े सात इंच आ गया। अब साढ़े सात इंच में हमें आधा इंच ऐड करना है, 8 इंच हमारा तैयार आ जाएगा। अब यहाँ से क्या करेंगे, ऊपर की तरफ से इंच टेप बराबर से रखेंगे और यहाँ पर हम आधा इंच 8 इंच पे इस तरीके से आर्महोल का निशान लगा देंगे। ये तो दोस्तों फार्मूला हो गया हमारा आर्महोल किस तरीके से निकालें। यहाँ पर आपका शोल्डर हो सकता है 15, 14 जो भी हो, उसको आपको क्या करना है, जो भी आपका शोल्डर हो उसको हाफ करना है। जैसे 13 इंच हो गया शोल्डर हमारा, हाफ करेंगे, यहाँ पर जो आएगा साढ़े छः इंच आएगा, आधा इंच हम ऐड करेंगे, 7 इंच हमारा शोल्डर आर्महोल की कटिंग होगी। सिंपल सा फॉर्मूला है, ठीक है। अब जो हमारा आर्महोल लेंथ का निशान लग गया उस पर हमें चेस्ट का निशान लगाना है।
चेस्ट साइज तैंतालीस इंच है, आपकी चवालीस हो सकती है, छत्तीस हो सकती है, अड़तीस हो सकती है, जो भी हो उसका आपको चौथाई भाग यहाँ पर लगाना है, ठीक है। जितना भी आपका चौथाई भाग आए वो नॉर्मल इस तरीके से आपको निशान लगा देना है। यहाँ पर हमारा आएगा पौने ग्यारह इंच पे तैंतालीस इंच का चौथाई भाग, तो यहाँ पर नॉर्मल निशान लगाने के बाद सेफंटी लेंगे, कमर और चेस्ट का निशान हमें इस तरीके से सीधा करना है। और यहाँ पर दोस्तों हमें डेढ़ से दो इंच तक का टाइट लूज का मार्जिन छोड़ते हैं, जिससे कि अगर बाई चांस आपका सूट टाइट हो जाता है तो हम उसे लूज कर सकते हैं। चेस्ट साइज यहाँ पर हो गई हमारी तैंतालीस इंच। अब बारी आती है जहाँ पर हमारा आर्मो लेंथ का निशान लगा है, उसमें हमारी एक फ्रंट क्रॉस और बैक क्रॉस का निशान लगता है। वो कैसे लगेगा वो भी मैं आपको समझाता हूँ। सारा खेल यहाँ पर दोस्तों आपका शोल्डर का है। अगर आप ये फॉर्मूला अच्छे से सीख गए, शोल्डर का नाप लेना आप अच्छे से सीख गए, तो नॉर्मल कटिंग करना आपको आ जाएगी, आर्मोल शोल्डर की कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। वीडियो आप अच्छे से देखते रहें। अगर आपको कहीं पर भी कंफ्यूजन लगती है तो थोड़ा सा पीछे करके आप दोबारा से भी देख सकते हैं। अब यहाँ पर हमारा फ्रंट क्रॉस शोल्डर, फ्रंट क्रॉस और बैक क्रॉस की कटिंग होगी। जैसे शोल्डर हमारा पंद्रह इंच है, इसको हमने हाफ कर दिया, ठीक है। हाफ करने के बाद हमें क्या करना है, साढ़े सात इंच आया तो नॉर्मल जिस जिस तरफ मेरी तरफ वन साइड है तो साढ़े सात इंच इस तरीके से बराबर से रखना है इंची टेप, ठीक है। और यहाँ से आपको निशान लगाना है, इस तरीके से हमारा निशान लग जाएगा। अब उसके बाद पौने एक इंच पीछे हटाकर इस तरीके से निशान आपको लगाना है, तो यहाँ पर क्या होगा, आपके फ्रंट क्रॉस और बैक क्रॉस का निशान लग जाएगा, ठीक है। इस तरीके से ये हमारा फॉर्मूला निकलता है फ्रंट क्रॉस और बैक क्रॉस का। अब बारी आती है हमारी शोल्डर की कटिंग कैसे होगी। अब शोल्डर की कटिंग दोस्तों नॉर्मली होगी, जैसे ही हमारी आर्म लेंथ का निशान लगा है आठ इंच पे, तो हमें क्या करना है, नॉर्मल आठ इंच पे इस तरीके से शोल्डर का निशान लगा देना है, ठीक है। इस तरीके से शोल्डर का निशान लग जाएगा। यहाँ पर आपका गले ब्रोड का निशान लग जाएगा, जितना आप लगाएं पौने तीन इंच, तीन इंच या बोर्ड ने कटिंग करना चाहें आप नॉर्मल कटिंग कर सकते हैं। यहाँ पर आपका जो मार्जिन है बाजू अटैच का वो ऐड अभी मैंने कर दिया है, ठीक है, आपको अलग से ऐड करने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ से क्या करेंगे, पौने एक इंच नीचे की तरफ आपको कंधी डाउन करनी है इस तरीके से। अब यहाँ पर हमारा गला ब्रोड है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, नॉर्मल इस तरीके से नीचे की तरफ निशान इस तरीके से डाउन करते हुए लगाना है। अगर आप बॉर्ड ने कटिंग करते हैं तो सवा साढ़े चार इंच या पौने पाँच इंच जितना ब्रोड पहनना करें, पहनना पसंद करें, उसी हिसाब से बोर्ड ने का निशान लगाना है। और यहाँ से आपको इस तरीके से कंधी डाउन करनी है, ठीक है। अब यहाँ पर हमें निशान सीधा करना है, ये हमारा फ्रंट क्रॉस है, ठीक है, और इसको शोल्डर के निशान पे इस तरीके से हमें सीधा कर देना है। अब यहाँ पर नीचे हमारा पॉइंट बन गया है, तो फ्रंट क्रॉस और यहाँ नीचे जो पॉइंट बना है वहाँ से इस तरीके से निशान सीधा करेंगे। अब सबसे पहले हमें फ्रंट क्रॉस के आर्मोल में शेप देनी है, इस तरीके से नॉर्मल हमें अच्छे से शेप देनी है, ठीक है। फ्रंट क्रॉस के आर्मोल में शेप हो गई। अब उसके बाद हमें बैक पल्ले के आर्मोल में शेप देनी है। इस तरीके से हमारी फ्रंट क्रॉस और बैक क्रॉस की शेप हो जाती है अच्छे से।
यहाँ से दोस्तों नॉर्मल हमारी फ्रंट क्रॉस में जो गैपिंग रहती है वो रहती है पौने एक इंच की और बैक क्रॉस में जो गैपिंग रहती है वो हमारी रहती है डेढ़ इंच की, ठीक है। सवा एक इंच भी हो सकती है और डेढ़ इंच भी हो सकती है। इतने ही में दोस्तों हमारी फ्रंट क्रॉस की गैपिंग होगी पौने एक इंच और बैक क्रॉस की गैपिंग होगी हमारी डेढ़ इंच पे, ठीक है। इस तरीके से ही हमारे आर्मोल के निशान लगते हैं। नॉर्मल तरीका दोस्तों यही होता है। अगर आप जीरो से साढ़े चार इंच बैक गला बनाते हैं तो दोस्तों आर्मोल सोल्डर कटिंग करने का बहुत ही सिंपल तरीका है। अगर आपको अच्छे से समझ में नहीं आया है तो आप वीडियो पीछे करके दोबारा से हमारी देख सकते हैं, ठीक है। अब हमें इसकी कटिंग करनी है। यहाँ से सीधा कटिंग करेंगे, फिर उसके बाद डाउन में कटिंग करेंगे और यहाँ से दोस्तों हमें जो कटिंग करते हैं वो हम करते हैं बैक पल्ले के आर्मोल पे कटिंग। फ्रंट पल्ले के आर्मोल पे आपको कटिंग नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों अगर फ्रंट पल्ले के आर्मोल पे कटिंग कर देंगे तो आपकी Suit cutting गलत हो जाएगी, क्योंकि दोस्तों इसमें हमारे साथ बैक भी कटिंग हो रही है। तो नॉर्मल मैं इसको कटिंग कर देता हूँ, फिर उसके बाद आपको आगे का समझाता हूँ। इस तरीके से ही हमारी कटिंग हो जाएगी नॉर्मल सूट की। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने बैक पल्ले के आर्मोल पे कटिंग करी है, ठीक है। यहाँ से हमारा बैक पल्ला और फ्रंट पल्ला कटिंग हो गया। अब हमें क्या करना है, बैक पल्ले को इस तरीके से हटाएंगे और फ्रंट पल्ले को अच्छे से बिछाएंगे। जब हमारा बैक पल्ला कटिंग हो जाता है उसके बाद यहाँ पर हम फ्रंट की गहराई की कटिंग करते हैं। तो इस तरीके से हमारी फ्रंट की गहराई की कटिंग हो गई। अगर आप यहाँ से फ्रंट की गहराई की कटिंग नहीं करेंगे तो क्या होगा, इतना हमारा कपड़ा बचा निकला इसमें से, तो यहाँ पर जब इतना कपड़ा रहेगा तो हमारी आर्मोल में झोल आएगी, ठीक है। तो मैंने इसमें आपको नॉर्मल सिखा दिया। अगर आपका पीछे का गला बनाते हैं किसी भी साइज के सूट में जीरो से साढ़े चार इंच, तो यहाँ पर आर्मोल सोल्डर की कटिंग नॉर्मल फॉर्मूले से आप कर सकते हैं। अब इसकी बारी आती है बाजू कैसे कटिंग करते हैं। तैंतालीस चेस्ट के हिसाब से नॉर्मल मैं आपको सिखा दे रहा हूँ, कटिंग करना नहीं समझाऊँ सिखाऊंगा, सिर्फ मैं आपको निशान लगाना सिखा देता हूँ। कटिंग तो हमारी नॉर्मल हो जाती है, ठीक है। इसे हम करेंगे साइड में। जैसे दोस्तों यहाँ पर ही हमारा कपड़ा बचा हुआ है, ऊपर का जो कपड़ा है वो हमारा फ्रंट का कपड़ा है और नीचे का दोस्तों हमारे बैक पल्ले का कपड़ा है, ठीक है। एक तरफ से मैंने कटिंग कर दिया था तो उससे क्या हुआ, हमारा एक तरफ का कपड़ा बच गया है। अब नॉर्मल हम क्या करेंगे, इसको करेंगे डबल में फोल्ड, ठीक है। इस तरीके से डबल में फोल्ड करेंगे और यहाँ से दोस्तों एक तरफ से हम क्या करेंगे, अच्छे से बिछा लेंगे, ठीक है। मैंने यहाँ पर बिछा दिया अच्छे से। और एक तरफ से हम क्या करेंगे, जैसे मेरी तरफ है किनारी साइड, तो किनारे की तरफ से मैं क्या करूँगा, इसको हाफ में इस तरीके से फोल्ड कर दूंगा, ठीक है। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हमारी जो कटिंग होती है बाजू बाइसेप्स की कटिंग होती है। यहाँ पर दोस्तों जो हमारा बाजू बाइसेप्स है, जैसे बॉडी का जो हमने नाप लिया था बाजू एप्स का, वो दोस्तों लिया था चौदह इंच। अब सूट की कटिंग करें तो उसमें हमें तीन इंच की लूजिंग देनी है। टोटल जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा सत्रह इंच, ठीक है। बाजू बाइसेप्स में इसी तरीके से लूजिंग दी जाती है और बाकी आपको फुल वीडियो देखेंगे बॉडी मेजरमेंट की तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा।
तो यहाँ पर सत्रह इंच हमारा बाजू बाइसेप्स आया, सत्रह का हाफ हो जाएगा साढ़े आठ इंच। तो यहाँ से साढ़े आठ इंच नापेंगे, यहाँ से हमारा साढ़े साढ़े आठ इंच आ गया और यहाँ पर हमारा टाइट लूज का भी मार्जिन बच गया, ठीक है। अगर आपको लगता है कम ज़्यादा है हमारा टाइट लूज का मार्जिन तो इस तरीके से पीछे आप कर दें, ठीक है। यहाँ से हमारा ये निशान लग गया। अब कपड़ा इस तरीके से फोल्ड हो गया। अब यहाँ पर जो हमारा कपड़ा बचा हुआ फ्रंट पल्ले की तरफ से, वो यहाँ पर हमारी इस तरीके से जोड़ कटिंग हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर नॉर्मली मैं बिछा लेता हूँ, निशान लगा लेता हूँ, फिर मैं आपको नॉर्मल समझा दूंगा, ठीक है। यहाँ पर ही हमारा जोड़ कटिंग होगा। इसको ऐसे बिछा लिया, इसके ऊपर हमें रखना है आधा इंच एक दूसरे के ऊपर चढ़ के रहना चाहिए, ठीक है। चढ़ने के बाद हमें क्या करना है, नॉर्मल इस तरीके से बिछाने के बाद आपको अच्छे से एक ऊपर निशान लगाना है। सबसे पहले निशान लगाना होता है हमें। निशान लगाने के बाद इंची टेप इसी के बराबर से रखेंगे। यहाँ पर दोस्तों जो हमारी आर्म लेंथ का निशान लगता है वो हर एक साइज का अलग तरीके से लगता है, ठीक है। यहाँ पर जो आर्म लेंथ का निशान लगाएंगे वो हम लगाएंगे तैंतालीस चेस्ट तैंतालीस इंच चेस्ट साइज में पौने चार इंच पे, और जितनी भी आपकी बाजू की लंबाई हो उसमें आपको आधा इंच ऐड करना है और आपको निशान लगाना है, ठीक है। इस तरीके से जो भी आपकी लंबाई हो उसमें आधा इंच ऐड करने के बाद निशान लगा देना है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ये आर्मो लेंथ का जो निशान है उसे सीधा करेंगे, नीचे का निशान हमें सीधा कर देना है। यहाँ पर अब आपको टाइट लूज का जो तुरपाई का फोल्ड होता है वहाँ पर निशान छोड़ देना मार्जिन, ठीक है। अब बाजू वैसे साढ़े आठ इंच है, इस तरीके से नॉर्मल हमें निशान लगाना है। बाजू की मोरी यहाँ पर हमारी बारह इंच है, हाफ हो जाएगी छः इंच। सेफंटी लेंगे, सेफंटी की मदद से यहाँ से नॉर्मल हमें क्या करना है, इस तरीके से निशान लगाएंगे। यहाँ पर हमें टाइट लूज का मार्जिन छोड़ना है। मार्जिन छोड़ने के बाद यहाँ पर हमें नॉर्मली आर्मोल की शेप देनी है, ठीक है। इस तरीके से ये हमारी आर्मोल की शेप हो जाएगी। आप जोड़ पहले भी कटिंग कर सकते हैं या फिर बाजू कटिंग करने के बाद भी आप कटिंग कर सकते हैं, जैसे आपको बेटर लगता है उस तरीके से आप कटिंग कर सकते हैं। इसी आर्मोल पे हमें क्या करना है, बाजू की कटिंग कर देनी है, ठीक है। यहाँ से हमारी कटिंग हो जाएगी। ये टाइट लूज का मार्जिन है, वहाँ से हमें कटिंग करना है। यहाँ से नीचे की तरफ से भी हमें कटिंग कर देना है। अब हमें क्या करना है, इस तरीके से जब हमारी बाजू कटिंग हो जाएगी, एक कुटका लगाएंगे ऊपर की तरफ, एक कुटका लगाएंगे नीचे की तरफ। हमें कपड़ा एकदम बराबर से रखना है, ठीक है। एक वो एक कुटका लगाना है बाजू की तरफ, ठीक है। एक कुटके लगने के बाद जब आपके इस तरीके से जब हमारा यहाँ पर बाजू में जोड़ अटैच हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से जोड़ अटैच हो गया, तब हम क्या करेंगे, जिधर हमारा जोड़ नहीं है, जैसे हमने फ्रंट पल्ले के आर्मोल में शेप कटिंग करी थी उसी तरीके से यहाँ पर हमें आर्मोल में कटिंग करनी है। तो इससे क्या होगा, जैसे ही हमारा फ्रंट पल्ले में कपड़ा निकला था इतना ही कपड़ा हमारे इधर से निकल जाएगा, तो क्या होगा, आर्मोल में हमारी झोल नहीं आएगी, ठीक है। ये मैंने आपको बाजू कटिंग करना नॉर्मली सिखा दिया है। अब मैं आपको समझा देता हूं कि अगर आपका आर्मोल छोटा बड़ा होता है तो किस तरीके से ठीक कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको फॉर्मूला समझाया उसमें आपकी आर्मोल छोटा बड़ा नहीं होगा, एकदम फिक्स बन के आएगा। यहाँ पर दोस्तों इस तरीके से हमारी बाजू अटैच होंगी, आधा ऊपर की तरफ से जाएगा और यहाँ पर हमारी आर्मोल एकदम फिक्स आएगा। जब आप बाजू बनाएंगे, बाजू अटैच करेंगे तो आपका आर्मोल छोटा बड़ा नहीं होगा, एकदम परफेक्ट फॉर्मूला मैंने आपको समझाया है। अगर आप अच्छे से सीख गए होंगे तो आपकी कटिंग बहुत अच्छी हो जाएगी। अगर आप पीछे का गला सूट का बनाते हैं जीरो से साढ़े चार इंच। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों सिलाई से कटिंग से रिलेटेड हमारे चैनल पर आपको वीडियो मिलती रहेंगी।
आज की वीडियो में मैंने आपको सिखा दिया, अगर आप सूट की कटिंग कर रहे हैं, पीछे का गला जीरो से साढ़े चार इंच बनाते हैं तो किस तरीके से हम आर्महोल सोल्डर की कटिंग कर सकते हैं। अगर आपको सिलाई से रिलेटेड वीडियो और भी देखनी है तो हमारे चैनल पे आके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं या फिर इसी वीडियो के स्क्रीन पे आपको वीडियो दिखाई दे रही होगी, वहां से क्लिक करके आप देख सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए, पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को कर देना, जिससे कि हमारी नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। Thank you for watching. Video अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना।